पार्थी क्रिकेटर इसाथ सर्मा सभी परूप में पार्थी राष्टी टीम के लिए खेलते हैं वो वत्मा में इंडिया प्रीमेर लीक में दिल्ली कैपिटर और गरेर क्रिकेट मैचों में दिल्ली कैपिटर के लिए खेलते हैं वह दाय हाथ के बल्लेबाच और मत्यक तेज गेंदबाद है, इसा सनमा दाय ने हाथ के साथ पार्ती राश्टी टीम के प्रमुक तेज मत्यबाद गेंदबाच है, वह 26-27 तक पार्ती टीम में सामिल हुए, उन्हें हर तरफ की रिकेट खेली और वन्डे टेश्ट दोनों में सो विकेट लेने वाले पांचे सबसे कम वर के खिलाड़ी बने, सक्सम में वह एक मत्यबाद की तेज गेद बाद थे, जिनकी गती अक्से 150 किलो मुटर पती गंटा थी, उन्हें रिकी पेंटिंग 152 किलो मुटर पती गंटे का रेकोर्ड तोड़ा है, इस साथ अपने सान स सपाव के वावचु दस साल से अधिक समय तक भारत के लिए खिलने में सपर रहे है, वह लगा था IPL केस में हिस्सा लेते रहते थे और इसने भी गुपचू तरीके से साधी कर ली, टीम इंडिया के प्रमूग टेस केंट बाद इसा सलमा अपने करिये के सवसे दोर में, इसा लगा सकते है, हालकि इसाथ ने अब दिखा दिया कि वह लंबे और छोटे दनों परुप में के लिए सवसेट है, दोजा ग्यारा में वह सो टेस्ट क्रिकट लेने वाले पांचिव सबसे कम उबर के खिलाडी बने, दोजा तेरा में इसा सलमा दक्सीनी आफ्रिका को हर पांचिव सबसे तेज पार्तिया बने, उन्हें रिदम गेंदवाज के रुप में गेंदवाज की, लेकिन अभी भी अंतराष्टी क्रिकट और IPL में सबसे तेज पार्तिया गेंदवाज से एक है, इसाथ ने दोजा ग्यारा में वोक्सिंडे टेस्ट में रिकी पॉंटिं इसाथ लंबे समय तक प्रवाव नहीं छोड़ पाए है, क्यूंकि उन्हें चोटी की चिंता रहती है, फिर भी जब भी उन्हें पार्तिय टेस्टी टीम के लिए चुना गया तो उनका युगतान लगाता है, बना रहा, उदायान के तोर पर वो ऑस्टेला और नीजिलेंड के हिला भात की योजा दर्स की सुकला को ले, लंबू अपने अंडर नाइटी वर्स के दोरां गेदवाज का उपना वन गया, जब लंबा और दूबला हुआ करता था, अपनी तेज गती और सटी गेदवाजी से इसान सर्मा ने भात में तेज गेदवाजी की कमी को दूर क कर दिया, सिलूट की छवी कायम है, इसमें कुछ ऐसी बात याद आती है, जो अनिस नकाल तक कायम रही की, और एक कावत जो मेरे पिता तब इस नमाल करते हैं, जब मैं छोटा था था